नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज का आपके इस नए वीडियो में, जिसमें आपको भी एसर टीवी का अपडेट देने जा रहा हूँ। जैसा कि आपको पता है कि मेरा Acer TV fifth of October को ख़राब हो गया था और सिक्स ऑफ़ अक्टूबर और फिफ्थ ऑफ़ अक्टूबर को ही मैंने कंप्लेन मारा था और सिक्स ऑफ़ अक्टूबर को इंजीनियर ने आके विजिट किया था। टीवी को उसने खोल के सारा कुछ चेक करके एक वीडियो बना के कंपनी को भेजी थी और मेरा वो मेन बोर्ड का इशू था। उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि कंपनी नाइन्थ अक्टूबर को मेरा पार्ट्स रिजेक्ट कर देती है इस इस बहाने के साथ कि जो आपके इंजीनियर ने वीडियो बना के भेजी है वो सफिशिएंट नहीं है आपके पार्ट्स को अप्रूव करने के लिए। फिर मैंने कंप्लेन किया तो सोचिए उन्होंने ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को इसे फिर से अप्रूव कर दिया कि ठीक है आपका पार्ट्स अप्रूव हो चुका है। उसी वीडियो में उन्होंने काम कर दिया, जबकि वो बोल रहे थे कि आपका वीडियो सही से नहीं आया है। तो ये तो बहानेबाजी थी दोस्तों, क्योंकि इनके पास तो पार्ट्स अवेलेबल था नहीं, तो ये बहानेबाजी के अलावा और कर भी क्या सकते थे। उसके बाद मैंने इनको लगातार कॉल्स किए। कॉल्स में हमेशा ये झूठी जानकारी देते थे कि दो से तीन दिनों में आपका पार्ट्स डिस्पैच हो जाएगा। फिर अगले कस्टमर सर्विस को फ़ोन करने पर वो बोलते थे पाँच से सात दिनों में हो जाएगा, फिर बोलते थे दो से तीन दिनों में हो जाएगा, यही चलता रहा। मैंने इनके एस्केलेशन एक्सपर्ट को भी मेल किया कई बार। उसके बाद उनका रिस्पॉन्स मेरे को आता है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ़ नवंबर को, और ये अपडेट ये आती है जो कि ये अब बताते हैं कि हमारे पास पार्ट्स अवेलेबल नहीं है, इसलिए हम इसको डिस्पैच नहीं कर पा रहे हैं। तो सोचिए दोस्तों, ये अपडेट मुझे ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को मिलती है और तब से ये बहानेबाजी करते हैं कि दो तीन दिनों में डिस्पैच हो जाएगा, पहले से ये बोल रहे थे, लेकिन इन्होंने साफ-साफ कभी नहीं बताया कि हमारे पास पार्ट्स अवेलेबल नहीं है। मुझे ईमेल जैसे ही आई दोस्तों, तो मैंने क्या किया, मैंने तुरंत ही इनको ईमेल किया कि अगर मैंने फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को कंप्लेन मारा है, ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को आप ये अपडेट दे रहे हो, तो मुझे आप रिप्लेसमेंट दो या फिर रिफंड दो। अगर आपके पास पार्ट्स अवेलेबल नहीं है तो मैं तो नहीं बैठा रहूँगा ना कि आपके पास पार्ट्स कब अवेलेबल होंगे, पता नहीं और कितने दिन लग जाएंगे। तो उसके बाद सोचिए कि इन्होंने फिर मेरा रिप्लेसमेंट रिक्वेस्ट के लिए अपने कंसर्न टीम को भेजा, जो कि इनको खुद से करना चाहिए था, बट ये पार्ट्स देने पर तुले हुए थे, क्योंकि ये कस्टमर को सिर्फ धोखा देने का काम था कि कैसे इनको डिले कराया जाए। बट मैंने जब ये रिक्वेस्ट कर डाली तो उन्होंने कंसर्न टीम को भेजा। उसके बाद कंसर्न टीम ने देखा कि वो पार्ट्स तो ला पाएंगे नहीं शायद, तो उन्होंने मेरे को मजबूरी में रिप्लेसमेंट टीवी के लिए अप्रूव कर दिया कि इनको रिप्लेसमेंट टीवी दिया जाए। उसके बाद ये अपडेट फिर मैंने जब ट्वेंटी फिफ्थ को मिली थी, उसके बाद जब मैंने ये किया था, उसके बाद मेरे को इन्होंने बोला था कि ठीक है आपका हो गया है, अप्रूव हो चुका है रिप्लेसमेंट रिक्वेस्ट और हम इस पर काम कर रहे हैं। ठीक है, अब क्या हुआ दोस्तों, धीरे धीरे फिर मैंने इनको ईमेल करने लगा, फिर इनका यही कहानी था कि दो से तीन दिनों में हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों फाइनली मुझे एक दिन इन्होंने ये डिटेल्स दे ही दिया, जो कि मुझे ईमेल करके लेनी पड़ी। उन्होंने सामने से ये डिटेल्स नहीं दिया था और मैंने कॉल्स भी किया था। कॉल में वो बोलते थे वीकेंड में डिस्पैच कर देंगे, दो दिन में कर देंगे, ऐसा कर रहे थे। इन्होंने भी ऐसा ही बोला था। उसे फाइनली मुझे ये डिस्पैच का डिटेल मिला। इसके बाद का प्रोसेस क्या होता है दोस्तों, जब ये डिटेल्स आपको मिल जाती है तो ये आपका, क्योंकि ये रिप्लेसमेंट टीवी है और ये वो वाली रिप्लेसमेंट नहीं है जो आपको अमेज़न देती है विद इन सेवन डेज़ या फिर रिफंड, वो नहीं है। ये रिप्लेसमेंट एक अलग तरह की रिप्लेसमेंट है क्योंकि वो कंपनी के द्वारा किया जाती है। इसमें अमेज़न और फ्लिपकार्ट की कोई रोल नहीं होती है। तो ये कंपनी, तो आप जब टीवी मंगाते हो तो क्या होता है कि टीवी आपके घर पे आती है, बट इसका प्रोसेस अलग होता है। ये टीवी आपके नियरेस्ट सर्विस सेंटर पर जाती है और सर्विस सेंटर पर जैसे ही ये टीवी पहुंचती है उसके बाद सर्विस सेंटर में इसे चेक किया जाता है अगले 24 से 48 घंटों में कि क्या-क्या इसमें ट्रांजिट में डैमेज हुआ है और ये टीवी सही से वर्क कर रही है कि नहीं। सारा कुछ चेक करने के बाद फिर ये सर्विस सेंटर से आपके पास डिस्पैच होता है और वही इंजीनियर जो आपके टीवी को इंस्टॉल करते हैं वही ये टीवी को अपने साथ ले करके आते हैं और आपका टीवी इंस्टॉल करते हैं नया वाला और पुराना वाला ले जाते हैं। ये इनका प्रोसेस है दोस्तों। तो इतने लंबे समय के बाद आप सोचो फिफ्थ अक्टूबर से आज सेवनटीन्थ दिसंबर है और मेरे को ये टीवी डिलीवर्ड हो चुकी है और मेरे पास लग चुका है ये सिक्सटीन्थ दिसंबर को। तो आप सोच लो फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से ये चीज़ें स्टार्ट हुई और सिक्सटीन्थ दिसंबर को ये चीज़ ख़त्म हुई। तो कितना लंबा गैप है दोस्तों, मुझे कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा होगा और मैं इनके पीछे लगातार लगा रहा, कॉल्स और ईमेल से मेरा काफ़ी वक्त ज़ाया हुआ। तो फाइनली दोस्तों इन्होंने मुझे टीवी भेज दी है। तो नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगा कि टीवी दिखाऊंगा आप मैं आपको कि अब कैसे वो चल रही है, क्या क्या नया टीवी है, कैसा दिखता है, सारा मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.